Hello friends, welcome to my YouTube channel the pet vision. This is Sahil Malik, your host and your vet. तो गाइस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आपसे एक दरख्वास्त रहेगी। तो गाइस मेरे एक दोस्त का एक चैनल है जो आपको स्क्रीन के ऊपर नजर आ रहा होगा, जिस चैनल का नाम है क्ले आर्ट एंड हॉबी, जिसके ऊपर 793 सब्सक्राइबर हैं। मैं आपसे यही आशा करूंगा आप इस चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि वन के जो हमारा जो टारगेट है वो कंप्लीट हो जाए और मेरे इस फ्रेंड की भी हेल्प हो, बिकॉज लड़के ने बहुत ज़्यादा मेहनत की है। तो गाइस इसका जो लिंक है आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा और मैं आई बटन के अंदर भी इसको आपको प्रोवाइड कर दूंगा। प्लीज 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 इस चैनल को आप सब्सक्राइब जरूर करें। तो गाइस चलिए अब हम बात करते हैं हमारी वीडियो के टॉपिक के ऊपर। तो गाइस आज की जो वीडियो का जो टॉपिक है वो होने वाला है बोन Trauma in dogs और cats. यानी ये जो Trauma है dogs के अंदर भी डिस्कस करेंगे और cats में भी डिस्कस करेंगे, जो बेसिकली सिमिलर सा होने वाला है। तो गाइस बोन Trauma का मतलब क्या है? Trauma मतलब होता है किसी भी तरह की इंजरी, अगर वो बोन में हो जाए तो उसको हम बोन इंजरी या बोन Trauma भी बोल सकते हैं। इसके अंदर गाइस क्या होता है, बेसिकली आपके डॉग की बॉडी के अंदर या किसी भी अफेक्टेड बोन के अंदर fracture डेवलप होने की पॉसिबिलिटीज बहुत ज्यादा मात्रा में बढ़ जाती है। और ये fracture क्या रीजन हो सकते हैं इनके पीछे, अगर आपके डॉग का कहीं एक्सीडेंट हुआ है या आपका डॉग कहीं से गिर गया है, यानी किसी ऊपर वाली जो हाइट जो होती है एक अच्छी हाइट से नीचे गिर गया है तो ऐसा हो सकता है, fracture डेवलप हो सकता है। अगर आपका डॉग फाइट वगैरह कर रहा है स्ट्रीट डॉग से तब भी ये सिचुएशन आ सकती है। और अगर आपके डॉग में कुछ फायर आर्म्स होता है, ये प्रॉब्लम कंडीशन डेवलप हो जाती है जब ये सिचुएशन अगर आपके डॉग के साथ घटित हुई है। तो गाइस अगर मैं fracture के बारे में अगर आपको बताऊं तो जो fracture जो होता है दो टाइप का होता है, एक होता है open fracture, एक होता है closed fracture. अब गाइस बेसिकली जो ओपन और जो क्लोज fracture होते हैं इनके अंदर हम एक सिंगल बोन भी लेके चल सकते हैं और हम एक कंप्लीटेड बोन या बेसिकली जिसको हम मल्टीपल बोन भी बोल सकते हैं, मल्टीपल बोन्स भी इसके अंदर अफेक्टेड हो सकती है। तो गाइस बेसिकली अगर मैं बात करता हूं fracture के टाइप में, तो fracture कितने टाइप के होते हैं? तो गाइस फर्स्ट जो fracture है, जैसा कि आपको स्क्रीन पे नजर आ रहा होगा, ये एक सिंपल टाइप का fracture है। आगे जो fracture है जैसा कि आपको स्क्रीन पे नजर आ रहा है, ये एक कम्यूनिटेड टाइप का एक fracture रहेगा और आगे आपको ओब्लिक फॉर्म नजर आएगी, जैसा कि स्क्रीन पे आपको नजर आ रहा है ये एक ओब्लिक फॉर्म है। आगे आपको ट्रांसवर्स फॉर्म नजर आ रही है, जैसा कि स्क्रीन पे फोटोग्राफ में चल रहा है स्लाइड्स के अंदर, और आगे आपको स्पाइरल फॉर्म के अंदर एक fracture देखने को मिल रहा है। तो गाइज ये जो फॉर्म होती है, fracture होते हैं dogs की बॉडी के अंदर। ऐसा नहीं है कि ये जो फॉर्म्स है किसी लार्ज एनिमल के अंदर अलग होती है, सब में सिमिलर होती है, लेकिन हमारा जो चैनल है dogs के लिए है तो हम dogs की ही बात करेंगे।
तो गाइज अब मैं बात करता हूँ सिम्टम्स की, जो कि मेन जो पार्ट है इस वीडियो का। सिम्टम्स के बारे में बात करते हैं तो गाइज आपको एटलीस्ट ये पता तो होना चाहिए कि अगर मेरे डॉग को fracture है तो मेरे डॉग के अंदर क्या-क्या सिम्टम नजर आएंगे। तो सबसे पहले सिम्टम आपको देखने को मिलेगा, जहां पे भी fracture हुआ है आपको एक लिटिल बिट वहां पे स्वेलिंग स्टार्ट हो जाएगी स्टार्टिंग फेज में, बेसिकली इनिशियल फेज में। और साथ में गाइज आपको ये देखने को मिलेगा आपका जो डॉग है चलने फिरने में काफी ज्यादा प्रॉब्लम पा रहा है, यानी उसको शिफ्टिंग लेमनेस आपको देखने को मिलेगी। और जिस पार्ट पे fracture हुआ है वहां पे आपको पेन देखने को मिलेगा। सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है, नोट कर लेना, याद कर लेना, ठीक है। तो गाइस अब पेन कैसे, जैसे मान लो अफेक्टेड ऑर्गन है वहां पे आप थोड़ा सा उसको टच करने की कोशिश करोगे ना तो आपको वहां पे पेन फील होगा। और एक गाइस जब वो मूवमेंट जो करेगा तो आपको एक क्रैकिंग साउंड नजर आएगी, या आपके वेट जो आपको डायग्नोस करके दिखाएंगे कि ये कहां से fracture है, कौन सा पार्ट fracture है, तो वहां से एक अजीब सी एक मूवमेंट आपको बोनो, बोन के बीच में नजर आएगी। तो यानी बोन जो होती है मेन अपने सॉकेट में नहीं जा रही है, बल्कि कोई अनदर पाथ उसने पकड़ा हुआ है, ऐसा आपको नजर आएगा। तो गाइस वीडियो का मेन पार्ट है treatment के बारे में आपको बताना। तो गाइस treatment की अगर हम बात करते हैं, अगर मान लो यंग पपी है या बेसिकली जिसको हम ग्रोइंग जो पपी भी बोल सकते हैं, अगर उसके अंदर fracture जैसी कंडीशन आ रही है तो उसको हम एक्सटर्नल स्प्लिंट वगैरह लगा के, या जो पट्टी वगैरह जो होती है, बैंडेजेस वगैरह होती है, या प्लास्टर वगैरह जो होता है, उससे हम क्योर कर सकते हैं, या उसको प्रॉपरली कास्टिंग से भी हम उसको क्योर कर सकते हैं। लेकिन गाइज अगर मैं बात करता हूं एक्सटर्नल इंजरी के साथ साथ इंटरनल इंजरी की, तो अगर इंटरनल इंजरी हुई है, बेसिकली मान लो बोन जो है बीच में से टूट ही गई या कट फट ही गई, तो उसके अंदर क्या होता है गाइस, जो वेटनरी जो सर्जन होते हैं बोन्स के अंदर कुछ बोन प्लेट्स होती हैं वो डेवलप कर देते हैं, यानी बेसिकली लगा देते हैं। साथ में कुछ स्क्रूज वगैरह होते हैं, या बेसिकली जिनको हम जो पेंच जो बोलते हैं कि पेंच से एक बोन को दूसरे बोन से कनेक्ट कर देना, ये एक सर्जिकल प्रोसीजर है। एक ऑर्थोपेडिक वायर्स वगैरह लगा देते हैं, इंटरलॉकिंग लेंस होती हैं और साथ में कुछ पिंस भी होते हैं। तो गाइस बेसिकली ये रहा एक सर्जरी का पार्ट। तो गाइस अगर आपको इसमें सॉल्यूशन तो नहीं दिखा, तो गाइस सॉल्यूशन की अगर मैं आपको ये बात बताऊं, अगर fracture है तो इमीडिएटली वेट के पास ले जाओ, वरना देर कर दोगे प्रॉब्लम होने के चांसेस बढ़ सकते हैं और आगे भी बहुत ज्यादा प्रॉब्लम आ सकती है। डॉग को बहुत पेन होगा, कई बार तो डेथ भी देखने को मिलती है, इतना एक्सट्रीमली पेन देखने को मिलता है इस सिचुएशन के अंदर। यार कॉमन सी बात है, अगर हमारी ही कहीं हमारी बॉडी के अंदर इतनी सारी बोन्स होती हैं, अगर उनमें से कोई क्रैक कर गई, उनमें से कोई टूट गई, तो हमें कितना पेन होगा। तो यार इन बेजुबानों को क्यों नहीं पेन होगा, होगा इनको भी पेन, ठीक है। तभी मैं कहता हूं इन बेजुबानों को मारा बिल्कुल भी मत करो और स्ट्रीट डॉग से भी प्यार करो, साथ में अपने डोमेस्टिक डॉग के साथ साथ, ठीक है।
तो गाइज इसके अंदर गाइज अगर हम बात करते हैं open fracture की, अगर open fracture है बेसिकली जिसके अंदर हम सिंगल बोन को लेके चलेंगे तो उसके अंदर हम बेसिकली जो हमारी जो एंटीबायोटिक्स होती हैं ताकि जो वो घाव हुआ है, ताकि वो fracture हुआ है हील हो जाए, हम वो दे सकते हैं। लेकिन गाइज अगर आप सर्जरी करवाने लेके जा रहे हो किसी वेटनरी डॉक्टर के पास, वेटनरी सर्जन के पास, तो गाइज आपको ये देखने को मिलेगा कुछ प्री ऑपरेटिव जो मैनेजमेंट्स है वहां पे परफॉर्म होगी, जिसके अंदर एनाल्जेसिक्स वगैरह दिए जाएंगे जो बेसिकली पेन किलर्स होते हैं, साथ में कुछ नसेड्स होती हैं। अब नसेड्स क्या होता है? Non steroidal anti inflammatory drugs. इनके बहुत सारे टाइप्स होते हैं, वो भी आपके डॉग को इंजेक्शन के इंजेक्टिव फॉर्म के अंदर लगाए जाएंगे, जिससे आपका डॉग प्रॉपरली ठीक भी हो सकता है। तो गाइस सर्जरी इसका एक संपूर्ण एक इसका एक सॉल्यूशन रहेगा कि अगर fracture है तो आपको सर्जरी ज़रूर करवा लेनी चाहिए। आपको वो fracture का जो प्रॉपर जो इलाज इलाज जो होता है, कहीं वो कास्टिंग भी हो सकता है या कुछ अदर जिसको हम जो प्लास्टर ऑफ पेरिस या बेसिकली प्लास्टर जो बोलते हैं ना, ये तो काफ़ी डीप हो गया, वो तो इंटरनल स्ट्रक्चर्स में जाके आपको समझ में आएगा। अगर आप एक वेटनरी स्टूडेंट हो, वेटनरी असिस्टेंट ही क्यों ना हो, आप इस चीज़ को समझ पा रहे होगे, तो ये आपके वेटनरी डॉक्टर ही करेंगे। तो गाइज अगर मैं बात करता हूँ इसके सक्सेसिव रेट की, तो गाइज अगर मैं बात करूं सक्सेसिव रेट की तो 65% ऐसा होता है कि आपका जो डॉग की जो बोन है वो जुड़ जाती है, ठीक है। 65 मैं इसलिए लेके चल रहा हूं बिकॉज इसके अंदर हमें कैनाइन के अंदर कुछ साइड इफेक्ट भी देखने को मिलते हैं। अब कैसे मैं आपको बताता हूं। सबसे पहले सक्सेसिव रेट की हमने बात कर ली कि सक्सेसिव रेट है, अगर आप सर्जरी करवा रहे हो तो आपका डॉग बच सकता है, आपके डॉग की बोन जुड़ भी सकती है। लेकिन गाइज मैंने आपको एक पार्ट बताया था जिसमें एक आपके जो वेटनरी जो सर्जन होते हैं कुछ बोन प्लेट्स लगा देते हैं, कुछ स्क्रूज वगैरह लगा देते हैं और ऑर्थोपेडिक वायर्स वगैरह उसके अंदर इंजेक्ट कर देते हैं। तो उसके अंदर उससे उसकी वजह से ऐसी प्रॉब्लम देखने को मिल सकती है, आपके डॉग के अंदर किसी भी तरह का इंटरनल इन्फेक्शन डेवलप हो सकता है। साथ में गाइज बॉडी के अंदर सॉफ्ट टिश्यूज होते हैं, उन सॉफ्ट टिश्यूज के अंदर आपको इरिटेशन देखने को मिलेगी। आपका जो डॉग है काफी ज्यादा इरिटेटेड रहेगा, उसको अगर वो चल फिर ढंग से रहा है लेकिन फिर भी इंटरनल उसको कहीं ना कहीं ऐसा लगेगा कि मेरी बॉडी के अंदर ऐसा कुछ हो रहा है जिससे मैं काफी ज्यादा डिस्टर्ब हो रहा हूं। तो ये ऐसे रीजन होते हैं जिनकी वजह से ये जो प्लेट्स वगैरह लगाई हैं इनको रिमूव करना पड़ता है। अदरवाइज ऐसी कोई भी समस्या नहीं आएगी, आप सर्जरी की तरफ जा सकते हो अगर किसी भी तरह का fracture हुआ है। और गाइज अगर fracture हुआ है ना तो ऐसे मत करना आप कि जो देसी जो नुस्खे होते हैं, रोटी वगैरह बांध ली या कोई गर्म सेका वगैरह कर लिया, तो ये देसी इलाज होता है, आपको ये बिल्कुल भी नहीं करना, ठीक है। इमीडिएटली नियर बाय वेट के पास जाओ, अच्छे से उसका एक्सरे वगैरह करवाओ, अच्छे से उसको डायग्नोज कराओ और उसका एक प्रॉपर एक treatment कराओ जो आपके Veterinarian जो सर्जन जो होते हैं वही करेंगे, ठीक है। अदरवाइज आपको किसी भी जो झोला छाप वगैरह होते हैं उनसे बिल्कुल भी आपको treatment इसका नहीं करवाना, आपके डॉग की जान खतरे में पड़ सकती है। तो गाइस आज की जो वीडियो है हमने कंप्लीट कर दी है, होप सो आपको पसंद आई होगी, आपके लिए नॉलेजफुल रही होगी। लेकिन गाइस एक चीज़ मैं रिपीट कर दूं, मेरे एक फ्रेंड का चैनल है, जैसा कि मैंने फर्स्ट भी आपको बताया था वीडियो के एंट्रेंस के अंदर, यानी एंट्री करते ही, तो guys clay art and hobby उस चैनल का नाम है, 793 सब्सक्राइबर है अभी फिलहाल, और गाइस टारगेट है वन के का, ठीक है, एक हज़ार सब्सक्राइबर उसके कंप्लीट करो आप प्लीज, आपसे मैं यही रिक्वेस्ट करूंगा। मैं आपके लिए बहुत सारी वीडियोस वगैरह बनाता हूं, तो एक हेल्प तो आपकी बनती है। डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे दिया है और आई बटन में भी मैंने स्टार्टिंग के अंदर डाल दिया था। Thank you so much for watching this and please do like, subscribe, comment and share. Thank you so much.